Hello friends, welcome back to Jyoti food and blog. Friends, आज मैं आप सब लोग के लिए लेकर आई हूँ grilled fish की रेसिपी, जिसे कि मैंने बनाया है microwave में। बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट फ़िश बनके ये तैयार होती है। तो चलिए अब हम देर नहीं करते हैं और रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। लेकिन रेसिपी को स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे शेयर करिएगा और मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम इस रेसिपी को और देख लेते हैं कि इसे हमें microwave में कैसे बनाना है। तो grilled fish बनाने के लिए सबसे पहले आपको फ़िश को मैरिनेट करना पड़ेगा। तो इसके लिए आपको फ़िश में डालना होगा नमक, देन उसके बाद आपको थोड़ा सा डालना है इसमें हल्दी पाउडर, देन उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, देन उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट और फिर इसमें हम डालेंगे एक चम्मच लेमन जूस। देन उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच मस्टर्ड ऑयल। यदि आप मस्टर्ड ऑयल का यूज़ नहीं करते हैं तो आप अदर कोई भी ऑयल डाल सकते हैं। देन उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच चावल का आटा। देन उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है डेढ़ चम्मच करीब बेसन। बेसन को ऐड करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हाथ में इस तरह से क्रश करके डालेंगे। देन उसके बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी अजवाइन। अजवाइन से जो हमारी फ़िश है उसमें बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है, तो इसको बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। अजवाइन को डालने के बाद अब हमारा जो मैरिनेशन है उसे हमें फ़िश में अच्छी तरह से लगा देना है। इस मैरिनेशन को लगाने के बाद हमें जो फ़िश है उसको कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है, जिससे कि हमने जो भी मसाले फ़िश में डाले हैं वो अंदर तक फ़िश के चला जाए। तो इसलिए हमें इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। तो ये देखिए मैरिनेशन फ़िश में बहुत अच्छी तरह से मैंने लगा दिया है। अब इसको हमें छोड़ देना है फ्रिज में। जब आधा घंटे हो जाएंगे तब हम फ़िश को निकाल लेंगे। देन उसके बाद हम लेंगे यहाँ पर एक बेकिंग ट्रे। बेकिंग ट्रे में मैंने थोड़ा सा ऑयल लगा दिया है। देन उसके बाद इस तरह से स्क्वेयर्स लेंगे हम, इस पर ही लगा के हम फ़िश को ग्रिल करेंगे। लेकिन यदि आपके पास ये नहीं है तो आप डायरेक्ट फ़िश को बेकिंग ट्रे में रखकर ग्रिल कर सकते हैं। अब मैं फ़िश को इन स्क्वेयर्स में लगा देती हूँ।
तो यहाँ पर सारी फ़िश मैंने स्क्वेस में लगा दी है और बाउल में जो थोड़ा सा मसाला बचा था वो भी मैं फ़िश में लगा रही हूँ, क्योंकि जो मसाला होता है मैरिनेशन का वो बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है, तो उसे कुछ भी वेस्ट नहीं करना है आपको। जो भी मसाला है वो आपको यहाँ पर फ़िश में लगा देना है। अब हमें ऊपर से फ़िश में थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल डाल देना है। देन उसके बाद ये रेडी है microwave में कुक करने के लिए। तो चलिए चलते हैं microwave की तरफ। तो ये रहा मेरा एलजी का microwave. तो सबसे पहले आपको microwave में रखना है हायर रैक। देन उसके बाद आपको रख देना है फ़िश को। देन उसके बाद आपको microwave का जो ग्रिल मोड है वो सेट करना है। तो यहाँ से मोड सेट होते हैं, तो मैं सेट कर रही हूँ यहाँ पर grill mode. Start grill mode set करने के बाद स्टार्ट के बटन को प्रेस करेंगे। देन उसके बाद आपको यहाँ पर लगाना है टाइम। तो यहाँ पर जो टाइम है वो हम लगाएंगे ट्वेंटी मिनट्स का। हम इसे ग्रिल कर रहे हैं इसलिए हमें इसे प्रीहीट, microwave को प्रीहीट नहीं करना है। बहुत से लोग कंफ्यूज होते हैं कि ग्रिल मोड को आ, क्या प्रीहीट पे भी लगाते हैं। तो जब हम microwave या ग्रिल मोड में कोई भी चीज़ कुक करते हैं तो हमें प्रीहीटिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती है। प्रीहीट की ज़रूरत सिर्फ कन्वेक्शन मोड पर पड़ती है। तो हमें यहाँ पर जो फ़िश है उसे ग्रिल कर रहे हैं, इसलिए हमने यहाँ पर ग्रिल जो प्रीहीट है वो नहीं किया है, सिर्फ हमने इसे ग्रिल मोड में सेट करके टाइम लगा दिया था। और जब यहाँ पर 10 मिनट करीब हो जाए फ़िश को ग्रिल होते हुए, तो 10 मिनट के बाद आप फ़िश निकालेंगे और इसे एक बार पलट देंगे, क्योंकि ग्रिल मोड में एक एक साइड से कुकिंग होती है तो एक साइड से तो फ़िश कुक हो चुकी है, लेकिन दूसरे साइड से भी कुक करना ज़रूरी है। तो उसको पलटने के बाद हमें थोड़ा सा इस तरह से ऑयल लगा देना है फ़िश पे। देन उसके बाद हमें इसे फिर से रख देना है microwave में। और जो बाकी जो टाइम बचा है उतने देर में हमारी जो फ़िश है वो दूसरी तरफ से भी कुक हो जाएगी। तो यहाँ पर पूरा टाइम हो चुका था, तो अब मैं फ़िश को निकालती हूँ और मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से फ़िश हमारी तैयार हुई है। ये देखिए हमारी जो grilled fish है बिल्कुल बन के तैयार हो चुकी है। और यहाँ पर एक चीज़ आपको और ध्यान रखना है कि सारे जो microwave होते हैं उनकी जो हीटिंग पावर होती है वो अलग-अलग होती है, और कई बार जो फ़िश की जो, जो शेप है वो भी थोड़ा सा अलग होता है। यदि आपकी फ़िश थोड़ी सी पतली होती है तो फ़िश जल्दी कुक हो जाती है। तो इसलिए आप ये पंद्रह मिनट करीब जब आपके microwave में फ़िश को पकते हुए हो जाए तो आप एक बार फ़िश को चेक कर लीजिएगा, क्योंकि फ़िश कभी आपकी पंद्रह मिनट में भी तैयार हो सकती है, कभी इसे ट्वेंटी मिनट भी लग जाता है। तो आई होप आप सब लोगों को मेरा ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसे ज़रूर शेयर करिएगा। और मेरे चैनल पर न्यू हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अब मिलती हूँ आप सब लोग से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक अपना ख्याल रखिएगा। Thank you so much watching my video. Bye bye.